नमस्कार दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ आई है। जी हाँ दोस्तों, आज के ही पेपर में आप लोग देख सकते हो क्या आई है। कल ही मैंने आप लोगों को बता भी दिया था, जेएसएससी प्रश्न पत्र लीक मामले में दो बेटों के साथ विधानसभा के अवर सचिव गिरफ्तार हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, प्रश्न पत्र सेट करने वाली एजेंसी सात्वत इन्फोसोल चेन्नई की भूमिका आ रही है सामने। जी हाँ दोस्तों, जब से पेपर लीक हुआ है, एसआईटी का गठन हुआ है, तब से कुछ ना कुछ आ रहा है न्यूज़ में दोस्तों। काफ़ी लोग पकड़े जा रहे हैं और देखिए आगे क्या लिखा है दोस्तों, आज के न्यूज़ में ये खबर आई हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हो, झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 जेएसएससी प्रश्न पत्र लीक मामले में एसआईटी ने रविवार को बड़ी कार्रवाई की है। इस मामले में एसआईटी की टीम ने रविवार को झारखंड विधानसभा के अवर सचिव मोहम्मद सज्जाद इमाम उर्फ शमीम तथा उनके बेटे शहजादा एवं शाहनवाज को रांची के नगड़ी से गिरफ्तार कर लिया है। इनके पास अभ्यर्थियों के एडमिट कार्ड की copy, blank cheque, mobile phone व अन्य दस्तावेज बरामद किए गए हैं। तीनों से पूछताछ की जा रही है। ठीक है, और आगे क्या है दोस्तों, इनके बेटों की फोटोकॉपी और तय रकम के बदले ब्लैंक चेक भी लिया था। इसके बाद इन लोगों ने पटना के एक व्यक्ति से अभ्यर्थियों की बहाली को लेकर संपर्क भी साधा था। ऐसा सोमवार को इनकी गिरफ्तारी हो सकती है। एसआईटी की टीम पटना कोडरमा के भी एक शख्स की तलाश कर रही है। अभी तक की जांच में परीक्षा का प्रश्न पत्र सेट करने वाली company Satwat Infosol private limited Chennai की भूमिका प्रथम दृष्टयता सामने आ रही है। देखिए दोस्तों, जैसा कि छात्र पहले से कह रहे थे एजेंसी धोखाधड़ी कर रही है और एजेंसी ने धोखाधड़ी की है। दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, क्योंकि जब ये कह रहा था कि हम जम्बलिंग हो जा रहा है क्वेश्चन, उसी टाइम हमको शक हो गया था दोस्तों कि अपने आप क्वेश्चन कैसे जम्बलिंग हो सकता है। ठीक है, कर्मियों की संलिप्तता सामने नहीं आई है। प्रश्न पत्र लीक मामले में जेएसएससी की संयुक्त सचिव मधुमिता ने नामकुम थाना में अज्ञात लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई है। ठीक है, यहाँ पर देखिए अवर सचिव जो हैं मोहम्मद सज्जाद इमाम उर्फ शमीम और उनके दो बेटे शाहनवाज व शहजादा को रांची के नगड़ी से गिरफ्तार किया गया है। तीन चार अभ्यर्थियों को मोहम्मद शमीम ने बहाली कराने का दिया था भरोसा। शहजादा व शाहनवाज ने पटना में एक व्यक्ति से किया था संपर्क। ठीक है, देखिए शाहनवाज और शहजादा के घर में एडमिट कार्ड की छाया प्रति, ब्लैंक चेक, मोबाइल फ़ोन यह सब मिला है। प्रश्न पत्र लीक मामले में एसआईटी की टीम ने चेन्नई, पटना, रांची व पलामू में छापा मारकर चौदह लोगों को हिरासत में लिया था। ठीक है, यहाँ पर देखिए ये जो मोहम्मद शमीम है, इसका पुराने विवादों से भी नाता रहा है। देखिए, अवर अवर सचिव शमीम विवादों में रहे हैं, इनके खिलाफ तीन चार बार कार्रवाई हो चुकी है। विधानसभा के एक कर्मचारी के दुर्व्यवहार के आरोप में तत्कालीन स्पीकर दिनेश उरांव ने उन्हें निलंबित कर दिया था। इनकी वेतन वृद्धि पर भी रोक लगी थी। झारखंड विधानसभा नियुक्ति घोटाला में विधायक सरयू राय ने पूर्व में सीडी जारी की थी। इसमें विधानसभा के एक तत्कालीन अधिकारी सहनी एक अभ्यर्थी से कह रहे थे कि वो पैसा वो पैसा की बात मोहम्मद शमीम से कर लें। जस्टिस विक्रमादित्य आयोग ने भी इस सीडी की जांच की थी। इसके बाद विधा विधानसभा की ओर से बनाई गई कमेटी ने सीडी को जब्त कर लिया था। तो दोस्तों, ये था आज का खबर जिसमें विधानसभा के अवर सचिव गिरफ्तार हो चुके हैं। और अब दोस्तों, आप लोगों के साथ एक दुविधा आ चुकी है कि झारखंड में जितने भी एग्ज़ाम सब होने वाले हैं दोस्तों, जेएसएससी जितने भी एग्ज़ाम ले रही थी, इनमें अब ग्रहण लग चुका है। मैंने आप लोगों को पहले ही बताया है, क्योंकि ये जो एजेंसी है ये खुद इसमें संलिप्त है और अब एग्ज़ाम में डिले होना निश्चित है दोस्तों। अब इस एजेंसी को हटाया जाएगा तभी कुछ होगा, नहीं तो यही एजेंसी दोस्तों जेई का भी क्वेश्चन लीक की थी और लैब असिस्टेंट का भी की थी। लेकिन हम लोगों ने बहुत कहा कि एजेंसी चोर है, एजेंसी चोर है, एजेंसी ने ऐसा किया है, लेकिन झारखंड की सरकार सुनती ही नहीं थी, बोलती सब झूठ बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, और सरकार भी इस पर ध्यान नहीं देती थी। कहते तो क्वेश्चन जम्बलिंग हो जा रहा है। क्वेश्चन जम्बलिंग कैसे होता है रे भाई, ये तो पहली बार सुन रहे हैं, अपने आप क्वेश्चन जम्बलिंग हो रहा है, गड़बड़ी हो रहा है। और जितना भी नियुक्ति हुआ हुआ है दोस्तों पीजीटी का, ठीक है, पीजीटी में भी हुआ है, काफ़ी छात्र कह रहे हैं पीजीटी का कैंसिल होना चाहिए। और, और एक चीज़ मैं कहना चाहता हूँ दोस्तों, जितने लोगों का एडमिट कार्ड प्राप्त हुआ है, जितने लोगों का एडमिट कार्ड प्राप्त हुआ है इनके इनके घर से, अवर सचिव का घर से, उन सभी को आ, मीडिया में लाना चाहिए, कौन है जो सेटिंग गेटिंग किया था तभी। और इन लोगों को इन लोगों को पाँच साल के लिए डिबाट लगाना चाहिए, ठीक है, पाँच साल के लिए डिबाट लगा देना चाहिए ताकि ये लोग कभी एग्ज़ाम लिख नहीं सके, ठीक है, तब तक इन लोग का उम्र भी पार हो जाएगा। जैसा कि बिहार में होता है दोस्तों, बिहार में कुछ भी ऐसा गलत होता है तो जो भी छात्र गलत करता है उसका पाँच साल के लिए डिबाट लगा दिया जाता है। तो ये डिबाट लगाना चाहिए तभी सही रहेगा, नहीं तो ये लोग सेटिंग गेटिंग करेगा और जो छात्र पढ़ता है उसका भविष्य खराब होता जाएगा, उन लोग पढ़ते रहेगा और उन लोग का जॉब नहीं होगा। तो ये था दोस्तों आज का खबर। अब थोड़ा एग्जाम में तो अब लेट होगा ही, इतना तो फिक्स है दोस्तों। फिलहाल इस बारे में आप क्या कहना चाहते हैं ज़रूर कमेंट करें। धन्यवाद।